हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फास्ट information में। बिहार तकनीकी सेवा आयोग की तरफ से जो जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी है उस पर एक और नया केस हो चुका है। तो इस नया केस का फैसला भी हाई कोर्ट के माध्यम से आ गया है। तो चलिए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं इस न्यू केस का डिटेल्स, साथ ही ऐसे स्थिति में रिजल्ट कब तक आने की संभावना है, सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करते हैं। दोस्तों, हम जैसे कि बता दूं आपको कि हाई कोर्ट अभी ऑनलाइन के माध्यम से चल रहा है। ऑनलाइन के माध्यम से चलने के क्रम में एक और केस हुआ था इकतीस अट्ठासी ऑफ 2021, केस नंबर इकतीस अट्ठासी है जो कि 2021 में हुआ है। तो कहा जा सकता है इस केस को नया केस, और इस केस के मैटर में पंकज कुमार द्वारा केस किया गया है जो कि वर्सेज बिहार स्टेट है, BTSC पर किया गया है। इतना आप लोग समझ गए। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं इस केस का जो सुनवाई हुआ है उनतीस चार दो हज़ार इक्कीस को हुआ है। और इस बीच ये कहा गया, इसमें जो फैसला लिया गया कि respondent four week time is granted to file a counter affidavit, यानी कि चार वीक का समय दिया गया डिपार्टमेंट को कि आप चार वीक के अंदर इस केस पे काउंटर एफिडेविट जमा कीजिए कि मैटर क्या है। साथ ही दोस्तों इस केस को जो अगली डेट सुनवाई का है वो 21 जून 2021 है, हाँ, यानी कि इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस को अगले महीने में फिर से केस सुना जाना है। साथ ही दोस्तों कोर्ट के द्वारा ये भी कहा गया है कि सेम केस एक और था C W J C number अट्ठाईस तिरानवे दो हज़ार बीस Jayaprakash Arya versus the state of Bihar, मतलब सेम केस एक और चल रहा था, आप लोग को पहले भी पता था, जो कि 2019 स्टूडेंट के लिए चल रहा था ये केस। इस केस का ओरल ऑर्डर में आ गया है, यानी कि जब ये केस सुनवाई होगा फाइनल हो जाएगा। तो सेम केस में भी काउंटर एफिडेविट जमा किया गया था, तो इसी अनुसार से इसमें भी कहा गया कि आप काउंटर एफिडेविट जमा कीजिए और इक्कीस छः को जो नेक्स्ट हियरिंग रखा गया उसमें आपका जो परिणाम होगा वो बता दिया जाएगा। साथ ही एक राहत का बात यहाँ पर ये कोर्ट के द्वारा कहा गया कि it is however made clear that appointment to be made in presence of advertisement number एक दो हज़ार उन्नीस issue by the deputy secretary Bihar technical service commission Patna shall be subjected to the final outcome the present writ petition. यानी कि यहाँ पर ये कहा गया पटना हाईकोर्ट के द्वारा कि एडवर्टाइजमेंट नंबर एक दो हज़ार उन्नीस जेई का जो वैकेंसी है उसको पूरा किया जाना है, उसमें कोई रोक नहीं है, वो पूरा कीजिए, लेकिन फाइनल आउटकम जो होगा, फाइनल रिजल्ट जो है वो पटना हाईकोर्ट के याचिकाकर्ताओं के माध्यम से जो परिणाम निकलेगा पटना हाईकोर्ट के कहने पर ही वो फाइनल रिजल्ट जारी करेगा। यानी कि अब रिजल्ट में थोड़ा और देरी हो सकता है, इसके लिए थोड़ा और वेट करना पड़ेगा, लेकिन जेई का बहाली अब आप लोग को हो करेगा पटना हाईकोर्ट के द्वारा यहाँ पर क्लियर बता दिया गया है। तो देखते रहिए फास्ट information, कोई डाउट हो तो हम आप पे कमेंट में जरूर लिखिएगा, आपको सारी जवाब मेरी तरफ से मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों ये नए केस पर ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं रहे, ये नया केस हम लोग को कुछ नहीं करेगा, ये बस एक से दो हियरिंग का है, काउंटर एफिडेविट जमा होगा और ये केस डिस्पोज हो जाएगा वहीं पर। तो अब मैटर है अट्ठाईस तिरानवे का, अट्ठाईस तिरानवे जो केस है उन्नीस कैंडिडेट के लिए जो 2020 इसका जो केस नंबर है, ये भी केस जल्द ही सुना लिया जाएगा। ये केस ऑर्डर में चला गया, आप लोग खुद देखे होंगे स्टेटस में जाके। साथ ही दोस्तों ये केस एक हियरिंग का टाइम है, एक हियरिंग होगा और ये केस डिस्पोज हो जाएगा। तो इसी तरह के सारे न्यूज़ हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले दिया जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही दोस्तों कमेंट में हमें जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। तब तक देखते रहे fast information. Thank you for watching.